नमस्ते, मैं जया DESI UTPAD से। कैसे हैं आप लोग? और मैं काफ़ी समय के बाद ये वीडियो लेके आ, आ रही हूँ। तो जैसा कि आपने पहले देखा है, आ, मैंने आटे के बारे में, मैं बंसी वीट के बारे में आ, पहले जानकारी दी है। तो आज मैं अपने बंसी वीट की क्रॉप आपको दिखाना चाह रही हूँ। और मैं जैसा कि आप सब जानते हैं कि मैं इंटरक्रॉपिंग करती हूँ, तो आ, मैं गेहूं के साथ, मतलब मेरे जो फ्रूट ऑर्चर्ड्स हैं उसके साथ गेहूं कर रही हूँ। तो उससे भी आप जैसे देखिए कि मैंगोज़ हैं और पीचेज़ हैं। पीचेज़ का भी आपने मेरा देखा होगा वीडियोस, उसमें पीचेज़ अभी फुल ब्लूम पे है। तो इन सब का असर भी पड़ता है। इंटरक्रॉपिंग का एक बहुत बड़ा वो है, फ़ायदा है कि जो फ्रूट के न्यूट्रिशियस वैल्यूज़ हैं, मतलब सॉइल हमारी इतनी अच्छी है कि वो फ्रूट में भी जा रही है और वो उसके साथ वीट में भी जा रहा है। तो कहने का मतलब है कि इंटरक्रॉपिंग के बहुत सारे फ़ायदे हैं। और उसमें जब वीट वो फ्लावर आप खा रहे हैं फ्रूट ऑर्चर्ड्स का, तो उसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है और टेस्ट काफ़ी बढ़ जाता है। ये आप देखें, ये प्लम है। प्लम के वाइट फ्लावर्स होते हैं और पीच के पिंक कलर के फ्लावर्स होते हैं। और आ, मैं आपको आ, अगली वीडियो में पीच और प्लम के बारे में बताऊंगी। इस साइड वेजिटेबल्स हैं और वीट का ये मेरा एट्थ ईयर है। बंसी वीट सीड हमारा सीड बैंक अब हमारा अपना है। और बंसी एक एंशिएंट वीट है और इसका टेस्ट काफ़ी होता है, बहुत ज़्यादा फाइबरस है ये। और गेहूं की क्रॉप अच्छी है इस बार। वैसे तो इस साल बहुत सारी फसलों में नेचर गॉड ने साथ नहीं दिया है। अब देखते हैं कि वीट का क्या कैसा रहता है, क्योंकि बेमौसम बारिश हुई है, ठंड प्रोलॉन्ग्ड है, अभी तक मैंगोज़ में फ्लावरिंग नहीं स्टार्ट हुई है, जबकि लास्ट ईयर इस समय मैंगो में फ्लावरिंग स्टार्ट हो चुकी थी। तो बंसी के बारे में।